माननीय मंत्री जी आपका जवाब।
उपाध्यक्ष महोदय, मैं आपको और सभी माननीय सदस्यों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। और मैं लगातार बैठा हुआ हूं और मैं हर एक को नोट करते जा रहा हूं, स्लिप भी मंगवा रहा हूं lok sabha में भी। और जितने लोगों ने बोला है, मैंने शुरू में ही कहा है कि हम पंद्रह दिन के अंदर में इन सभी माननीय सदस्यों को और भी जो चाहें, हम रूल्स बनाने के पहले एक बार हम सभी माननीय सदस्यों को जो है हम चाय पर बुलाएंगे और जो भी आपका सजेशन है डिस्कशन करेंगे, अफसर्स भी रहेंगे और उसमें जो है जो चीज़ होगा हम तुरंत ओके करते चले जाएंगे, जो नहीं होगा वो फिर आप लोगों के सामने में जो है उस समय में क्या कहते हैं कि रहेगा। इसलिए हमारा बिल्कुल दिमाग, हम हम लोग आज से नहीं, सतहत्तर से जब से lok sabha में आए, ये कंज्यूमर के सवाल को लेकर के हमने हमेशा से उठाने का काम किया था। और जब हम बने थे, मंत्री बने थे दो हज़ार सत्रह में जो है अक्टूबर में हमने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस भी बुलाया था, प्रधानमंत्री जी ने उद्घाटन किया था इसी विज्ञान भवन में। हम सिर्फ इसलिए कि उसको हम महत्व क्या कहते हैं कि दें, और इसलिए काफ़ी दिन तक जो है ये मामला इसलिए चला कि हमने एन जी ओज को बुलाया, मीडिया वालों को बुलाया, सब लोगों को बुलाया और हर एक पॉइंट को देखने का काम किया और उसके बाद जो है ये बिल बनाया। लेकिन उसके बावजूद भी हम जानते हैं कि कहीं ना कहीं खामियां तो रहती ही है और वो खामी को कैसे दुरुस्त करें, इसलिए हमने हर जगह जो है कोशिश किया है कि इसको हम करें। मैं कुछ जवाब देना, मैं अपने सबसे पहले तो जो हमारे जितने भी माननीय क्या कहते हैं कि सदस्य हैं, हम उनको धन्यवाद देना चाहते हैं। के सी रामामूर्ति जी हैं, उन्होंने बहुत अच्छे पॉइंट क्या कहते हैं कि उठाए, मिलावट से लेकर के, के ऑनलाइन क्या कहते हैं जो फेक ये उत्पादक है, भ्रामक प्रचार है। विजय गोयल जी हैं, उन्होंने जागरूक ग्राहक जागरूक के संबंध में कहा। डेको ओब्रायन जी हैं, उन्होंने कहा कि क्या कहते हैं कि जो है ये जुडिशरी को अंदर जो है पहले था सिलेक्ट कमेटी हेडेड बाय क्या कहते हैं कि जो जजेस था या फॉर्मर जजेस था उसको हटा दिया गया, हमारे क्या उस महिला सदस्य को नहीं रखा गया। उसके बाद क्या कहते हैं कि उन्होंने Consumer Protection काउंसिल में जो है राज्य सरकार और केंद्र सरकार में जो है सेंट्रलाइज जो का आरोप लगाया कि सेंट्रलाइज किया गया है। विठल राज जी हैं, रवि वर्मा जी हैं, रवि प्रकाश वर्मा जी हैं, उन्होंने गलत विज्ञापन के संबंध में कहा कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। अमर पटनायक जी हैं, उसके बाद जो है कहकशां परवीन जी हैं, केशवर राय जी हैं, स्टैंडिंग कमेटी के जो है मेंबर हैं, हम पता अभी नहीं है, लेकिन हमने कोशिश किया था उस समय में भी कि स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन को और मेंबर को बुला करके डिस्कशन करें। दो बार हमने बात भी किया था। उसके बाद क्या कहते हैं कि जो है और नरेंद्र यादव जी हैं, उसके देसा, अनिल देसाई जी, उन्होंने हेल्थ केयर के संबंध में कहा। वीर सिंह जी हैं, S C S T O B C महिला के प्रतिनिधित्व के संबंध में कहा। पी एल पुनिया साहब हैं, उन्होंने एम आर पी और जो राशन कार्ड जो है उसके संबंध में क्या कहते हैं कि आपने कहा राशन कार्ड में अब दिक्कत होती है, क्या कहते हैं कि हम लोग यदि सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट करती है तो उस पर आरोप लगता है, यदि स्टेट के साथ में जाते हैं तो उसमें शिकायत भी कुछ होती है। अब हमारा तो नहीं बनाया हुआ है food security act, food security act तो यू पी ए के समय का बनाया हुआ था और उस समय में जब चला था तो उस समय में ये हो रहा था कि आम लोगों की राय थी कि नहीं, इसको सेंट्रल गवर्नमेंट जब नब्बे परसेंट सब्सिडी देती है, हम दो रुपये किलो गेहूं, तीन रुपये किलो चावल देते हैं और ख़रीदते हैं जो है बीस रुपये किलो गेहूं और तीस रुपये किलो चावल, तो हम जब इतना सब्सिडी देते हैं तो हम स्ट्रीमलाइन करें। लेकिन राज्य सरकारों ने इसको राज्य सरकारें नहीं माना। और आज क्या है कि हम लोग लाख कोशिश कर रहे हैं, हमारा डिपो ऑनलाइन है, एफ सी आई तक सब जगह पहुंच गया है, लेकिन स्टेट में जहां असली चीज़ है, जहां से निकलता है अनाज और जाता है बेनिफिशरीज के पास में, वहां अभी तक क्या कहते हैं कि वो जो है कोई क्या कहते हैं कि सीधा जो हम बैठ करके नहीं देख पा नहीं देख पाते हैं, नहीं देख सकते हैं, जबकि कंप्यूटर कंप्यूटराइज कर दिया गया है, एंड टू एंड कंप्यूटराइज, इसलिए दिक्कतें होती है। तो <clears throat> वो हाँ आ, हमारे साथी क्या कहते हैं कि जो है अभी आ, महिला हमारी क्या कहते हैं कि जो है उन्होंने बिजला जो है सत्यनाथ, उन्होंने कहा था क्या कहते हैं कि पाँच सौ रुपये तक का जो है कि जहाँ पाँच सौ केस आवे उसी को डिस्ट्रिक्ट में जो है का दर्जा दिया जाता है, जिसको नहीं है उसको नहीं दिया जाता। इसी ये हमारा नहीं है, ये मॉडल क्या कहते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का जो है उन्होंने जो है क्या कहते हैं कि जो है मॉडल रूल्स में दो हज़ार अठारह में जो है उन्होंने जो है अप्रूव किया था सुप्रीम कोर्ट ने। लेकिन हम उसको विचार करेंगे कि यदि consumers को हम देखते हैं कि हमने जो हमारा कंज्यूमर हेल्पलाइन है, नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन, हम आए थे तो चौदह था, आज बढ़ करके हमने साठ कर दिया है। और जो है इसके अलावे भी जो है छः जगहों पर जो है दस दस क्या कहते हैं कि रीजन में भी कर दिया है। तो अब बहुत से हमारे साथी ने कहा था कि साहब क्या कहते हैं कि जो C C P A है, कंज्यूमर जो प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाया गया है, सेंट्रल Consumer Protection अथॉरिटी, उसको सेंट्रल में ही क्यों रखते हैं? इसको और भी क्या कहते हैं कि आगे जो है इसको बढ़ाने का क्या कहते हैं कि काम कीजिए। लेकिन वो तो सेंट्रल है, लेकिन जो स्टेट कमीशन है उसको अधिकार है कि अपने दूसरे जगहों पर भी स्टेट कमीशन का शाखा खोल सकता है। नेशनल कमीशन है, उसको हमने कहा है कि और जगहों पर भी क्या कहते हैं कि जा कर के केस को क्या देखने का क्या कहते हैं कि काम करो। उसी तरीके से जो है के के क्या कहते हैं कि राजेश जी हैं, वो उन्होंने जो है आ, वही कहा क्या कहते हैं सेंट्रल स्टेट का मामला उठाया। मनोज कुमार झा जी हैं, उनका भी वही तर्क था। रिची शिवा जी हैं, इन्होंने उसके बाद जो है रविंद्र कुमार जी हैं और विनय विश्वास जी हैं, कुमारी शैलजा जी हैं, उन्होंने अडल्ट्रेशन के संबंध में जो काफ़ी कुछ कही और भी कई एक पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण जो है उन्होंने जो है सब उसमें दिया, कहा है, मैं सब पर आऊँगा। और इसके अलावा जो है और संजय सिंह जी हैं, उन्होंने मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट के संबंध में जो है कहा। अमी चांदनिक जी हैं, अथॉरिटी के पास जो है अधिकार हो। और क्या कहते हैं कि जो उन्होंने कहा कि ये सब छोटा छोटा अक्षर वगैरह जो लिखा जाता है, इस पर क्या कहते हैं कि कार्रवाई क्या कहते हैं कि इसको देखें। उसके बाद जो है राजमणि पटेल जी हैं, जया बच्चन जी हैं। तो आदरणीय जया बच्चन जी ने लास्ट में कहा कि सेलिब्रिटीज़ के संबंध में मैं इस समय में मैं मैं आपसे सहमत हूँ। और मैंने शुरू में जब हुआ था स्टैंडिंग कमेटी में गया हुआ था, तो स्टैंडिंग कमेटी ने सबके लिए जेल की सज़ा रखी थी, है ना। हमारे यहाँ कहाँ चले गए भाई साहब वो, तो उन्होंने जेल की सज़ा दिया था कि जेल की सज़ा हो। फिर हमने अध्ययन करवाया तो दुनिया के किसी भी मुल्क में जो है सेलिब्रिटीज़ को जो है कहीं क्या कहते हैं कि सीरियस जो है पनिशमेंट का प्रावधान नहीं था। तो मैंने अपने से पर्सनली इंटरवीन किया और हमने तीन कैटेगरी बनाया। एक हमने कहा कि जो प्रोड्यूसर है, जो सामान बनाता है, असली रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी है। वो गलत सामान बनाता है, जानलेवा सामान बनाता है, तो उसके लिए तो आजीवन कारावास से लेकर के जितनी भी सज़ा दी जाए हम उसके क्या कहते हैं पक्ष में हैं। और उसके लिए तीन कैटेगरी किया, एक तो उसको किया, दूसरा जो एडवर्ट जो आदमी आना बनाता है और बनाने के बाद जो देता है आ, मीडिया को, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, उसको जो भेजता है, तो हम मीडिया के ऊपर में भी हमने सख्त कोई कार्य नहीं लिया है। हम इतना ही कहा है कि जो आपको लिख करके देता है manufacturer, उतना ही आप क्या कहते हैं कि एडवर्टाइज किया करो।
उसके अलावे अपने मन से जोड़ोगे तो आप जिम्मेवार होगे। उसी तरीके से सेलिब्रिटीज का भी है कि सेलिब्रिटीज को जो है क्या कहते हैं कि जो दिया जाए उसी को कहे। जैसे हमारे बहुत से साथियों ने कहा कि ये खा लो तो पहलवान बन जाओगे, वो खा लो तो ये हो जाएगा, तो ये है। बहुत से साथियों ने कहा कि साहब ये क्या इसका है कि कैसे पता चलेगा कि मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट है। एक बहुत चीज़ों साफ साफ दिखलाई पड़ता है। अभी हमारे सदस्यों ने कहा कि किसी ने कहा कि आप जाइए, हम लोग ट्रेन से आते रहते हैं या जाते रहते थे तो दीवार के ऊपर में यहाँ से वहाँ से मिल ले कि फलना से मिल लीजिए, ये कर लीजिए, वो कर लीजिए। उसी तरीके से चले जाइए, क्या कहते हैं कि जो है संजय जी हैं, संजय जी चले गए कि हैं, संजय जी हैं, इनका तो इनका तो एकाधिकार था टेम्पो के ऊपर में, ये तीन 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 पहिया वाला जो होता है, सब जगह पर उसमें से अधिकांश में लिखा मिलेगा कि तीन दिन में अपने बाल को बढ़ा लें, है ना, तीन महीना में अपने जो है लंबाई को बढ़ा लें, अब क्या खाएं, क्या कैसे बढ़ावे, क्या करें। तो ये सारा का सारा चीज़ इसमें कोई बतलाने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए जो जो मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट का सवाल है, तो इसलिए सेलिब्रिटीज के ऊपर में और इन लोगों के ऊपर में ठीक है आपने कहा कि हर तरह के लोग होते हैं। और उसके बाद क्या कहते हैं कि बहुत से सेलिब्रिटीज ऐसे होते हैं जो मानते हैं कि स्वच्छता का अभियान से लेकर के शौचालय से लेकर के सारे के सारे चीज़ को क्या कहते हैं रखते हैं। कुछ एक एडवर्टीजमेंट में ऐसा होता है कि सेलिब्रिटी जो है वो बोलते हैं। अब जैसे अब आपने कहा कि कोको कोला है या कैंपा है, अब उसको लेकर के आठ महल से कूद रहे हैं, समुद्र में जा कर के कूद रहे हैं और उसी में उनकी ताकत बढ़ रही है। तो ये सारे के सारे चीज़ होते हैं। तो जब हम लोग बैठेंगे रूल्स में तो और भी देखेंगे इसमें कि क्या किया जाए। लेकिन हाँ, ज़रूर बात है कि जो सेलिब्रिटीज होते हैं उनका अनुसरण करने वाले जो है बहुत लोग होते हैं। हम लोग बचपन में जब पढ़ते थे तो बचपन में हम लोग देखते थे कि ब्रिटेन में जो है किसी दिन क्या कहते हैं कि जो है प्रिंस या प्रिंसेस वगैरह जो है कुछ कपड़ा पहन के निकल जाती थी तो उसी का मार्केट बढ़ जाता था। तो स्वाभाविक है कि उसी तरीके से जब सेलिब्रिटीज कोई चीज़ को करते हैं, खास करके जो एक्टर होते हैं, पॉलिटिशियन का उतना क्या कहते हैं कि नहीं होता है, जो एक्टर होते हैं उसका अनुसरण बहुत होता है और एक्ट्रेस का भी। क्योंकि हमको मालूम है एक बार हम बचपन में थे तो नेहरू जी क्या कहते हैं कि मंच पर भाषण दे रहे थे तो दिलीप कुमार जी क्या कहते हैं कि बाद में आए। अब जब दिलीप कुमार जी आए तो सारा का सारा भीड़ जो है नेहरू जी का भाषण सुन करके जो है वो दिलीप कुमार का मतलब उधर करने लगे। तो वो समझ गए नेहरू जी। नेहरू जी ने कहा कि मैं समझता हूँ कि आपके प्रिय जो है जो है आए हैं, लोकप्रिय अभिनेता जी आए हैं। और तो तो होता है अट्रैक्शन है उसमें, क्या कहते हैं कोई क्या कहते हैं, हम लोग तो बचपन में थे पढ़ते थे तो जया जी का फैन थे तो इनका भी देखते रहते थे, शोले फिल्म से लेकर के सब चीज़ में जो है। तो इसलिए नहीं हम कहते हैं जो हकीकत है। तो इसलिए उसमें जो है हम लोग हकीकत जो व्यवहारिक चीज़ है उसको हमने कोशिश किया है इसमें रखने का। उसी तरीके से मान लेते हैं कि जैसे एम आर पी के संबंध में कहे, हम जानते हैं एम आर पी के संबंध में जो हमारा लीगल मेट्रोलॉजी है, उस लीगल मेट्रोलॉजी के तहत कानून बने हुए हैं कि एम आर पी से कोई ज़्यादा नहीं ले सकता है। एक तो एम आर पी क्या होता है किसी को मालूम नहीं है। किसान के किसान को अधिकार नहीं है कि अपने दाम को वो तय कर सके, लेकिन जितने manufacturer हैं वो अपना दाम अपने तय करता है। किसान का कीमत यदि जो है अनाज का डेढ़ गुना बढ़ जाए तो हंगामा होने लगता है, चारों तरफ की महंगाई बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई। लेकिन क्या कहते हैं कार का कीमत जो है चार दूसरे साल में चार गुना हो जाए, साइकिल जूता का कीमत बढ़ जाए तो कहीं कोई आंदोलन जो है नहीं होता है। तो अब एक तो एम आर पी है, कौन तय करता है? वो तो जो बनाता है सामान वही तय करता है, और बनाने के बावजूद भी जो है उससे ज़्यादा दाम पर लेता है। ये तो बहुत ही मतलब खतरनाक चीज़ है। और हम हमने अपने से पर्सनली टेकअप किया, हमने पहला हमने टेकअप किया। अब चले जाए मतलब हम और यहाँ हो जितने भी रेस्टोरेंट हैं, वही कोको कोला है, वही क्या कहते हैं कि और ड्रिंक्स हैं, उनका दाम बाहर में जितना है उससे चार गुना ज़्यादा रखता है। हमने उसको क्या कहते हैं कि एक्शन लेना शुरू किया। जब एक्शन लेना शुरू किया तो कोर्ट में लोग चले गए, कोर्ट ने उस पर रोक लगा दिया, कहा कि नहीं ये सेवा करता है। अरे सेवा करता है तो, तो सेवा के बदले में पैसा भी तो लेता है ना उस चीज़ का। फिर उसी तरीके से हमने कहा कि एक काम करो, सर्विस चार्ज, दुनिया में कहीं सर्विस चार्ज नहीं है। हमने सर्विस चार्ज के खिलाफ में एक्शन लेना शुरू किया, उसके खिलाफ में क्या कहते हैं कि लोग कोर्ट में चला गया, मैंने गए। हमने कहा वॉलंटरी करो इसको, मैंडेटरी क्यों करते हो सर्विस चार्ज? तुम सर्विस चार्ज जो लेते हो तो कोई तुम देते हो, कोई कहते हैं कि कोई बैरा को देते हो कि तुम अपने पॉकेट में क्या कहते हैं रखते हो। फिर है?
सर्विस ही है, सर्विस है, चार्ज नहीं है, चार्ज है, सर्विस नहीं है।
हाँ, तो उसके बाद मान लेते हैं कि जो है तीसरा जो है सो हमने कहा अब चले जाइए, खाना की बर्बादी इतनी होती है कि एक आदमी का खाना चले जाइए चाइनीज होटल में कहीं भी चले जाइए, एक आदमी का खाना देगा और पांच आदमी का लाएगा, इतना लाएगा। अब वो आदमी क्या करेगा, कहेगा पैक पैक कर दो या करो। तो हमने कहा भाई एक काम करो कि तुम उसको एक काम करो पोर्शन बना दो ना, एक पोर्शन में कितना रहेगा लिखो तो, कि एक पोर्शन हम खाना देंगे तो चार रोटी रहेगा कि क्या कहते हैं पा, पा, पांच क्या कहते हैं कचौड़ी मथी रहेगा, कितना पोर्शन रहेगा वो नहीं लिखेगा कोई, खाली लिख देगा चार्ज। अब चार्ज चार्ज लिखता है। अब उसके लिए क्या कहते हैं कि है वो भी क्या कहते हैं कि तो हम लोगों के हमने कहा कि हम तो चाहते हैं बहुत चीज़ें, लेकिन क्या हर गवर्नमेंट चाहती है, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे सामने में लेजिस्लेचर भी है, जुडिशरी भी है और एग्जीक्यूटिव भी है। कभी कभी तो एग्जीक्यूटिव से भी लड़ना पड़ता है कन्विंस करने के लिए। तो इसलिए जो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जो एम आर पी है, अब जैसे आप आपका कहा, मैं सख्त, मैं अब हमारे गैलरी में अफसर सब भी हैं सुन, मैंने कितनी बार पाँच साल से कहा है कि भैया ये जो छोटा छोटा लिखते हो, क्या लिखते हो, ये कोई नहीं कोई नहीं पढ़ पाता है, चश्मा लगा के नहीं देखता है, पर पर नहीं नहीं पढ़ पाएगा। एक बार हम आ रहे थे, प्लेन में आ रहे थे, उसके बाद पानी मिला, सबको पानी पी लिए। एक विदेशी आदमी था, उसने क्या कहते हैं कि बुलाया उसको, कहा ये तो एक्सपायरी डेट का है, वो पानी हम भी पी लिए थे, है ना, एक्सपायरी डेट का है। अब खोजते खोजते जब पता चला क्या कहते हैं कि कहाँ एक्सपायरी डेट है, मैंने उसी समय में दो हज़ार पंद्रह में आदेश दिया कि कम से कम date of manufacturing, date of expiry, क्या कहते हैं कि क्या कहते हैं कि कौन निर्माता है, कहाँ कंप्लेंट किया जाएगा, ये सारी की सारी जो पांच छह पॉइंट्स क्या कहते हैं जो होते हैं, जो कंज्यूमर के इंटरेस्ट का है, उसको बड़ा बड़ा अक्षर में लिखो। हमने बतला दिया कि सिक्सटी जो क्या कहते हैं कि सिक्सटी फोर्टी परसेंट कम से कम जो है वो रखो, लेकिन कहीं अभी तक उसमें क्या कहते हैं कि नहीं हो पाया है। इसलिए हम लोग लेकिन उसमें लगे हुए हैं और उसको क्या कहते हैं कि जो रूल्स बनाएंगे उसमें हम लोग क्या कहते हैं, एक बात जो आपने कहा वो है कि सबसे बड़ी बात है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन किसी को मालूम ही नहीं है। एम एम आर पी क्या होता है तो वही तय करता है। उसके बाद जो है तीसरा है कि कुछ साथियों ने कहा कि केंद्र सरकार जो है, आपने ओबराय जी ओबरन जी ने कहा कि केंद्र सरकार कितनी सहायता देती है स्टेट कमीशन को, वो क्या कहते हैं हम लोग देते हैं। स्टेट कमीशन का ऑफिस बनाने के लिए जो है पौने तीन करोड़ रुपया देते हैं। डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट को क्या कहते हैं करने के लिए जो है उसमें क्या कहते हैं कि उसको दस कंप्यूटर और एक प्रिंटर भी देते हैं। स्टेट को भी एक सवा करोड़ रुपया देते हैं और तीन कंप्यूटर देते हैं। तो इसलिए उसी तरीके से जागो ग्राहक जागो के संबंध में कहा, हम राज्य सरकार से भी आग्रह करेंगे आपके समय में कि राज्य सरकार जो है दो काम करे। एक तो राज्य सरकार जो है जो एडवर्टीजमेंट का जागो ग्राहक मतलब जागरूकता फैलाने के काम में राज्य सरकार भी ज्यादा से ज्यादा ध्यान दे, और दूसरा हम राज्य सरकार से ये भी आग्रह करेंगे कि आपके उनके अंडर में जो है, जो कि जो आपने कहा ना सेंट्रलाइज, सेंट्रलाइज कुछ नहीं है, हम रूल्स में सब डाल देंगे। हम तो सिर्फ गाइडलाइन एक बनाते हैं, तो गाइडलाइंस देंगे प्रोसीजर, उसमें कि सेंट्रल और स्टेट में कहीं कॉन्फ्लिक्ट नहीं हो। लेकिन कौन होगा, क्या क्वालिफिकेशन होगा, ये कितने कितने होंगे, महिला होगी कि नहीं, पुरुष होगा कि नहीं, ये सारा का सारा राज्य सरकार के क्या कहते हैं कि जो है जो राज्य सरकार के राज्य सरकार के जिम्मे रहेगा, जो केंद्र सरकार है वो केंद्र सरकार के जिम्मे रहेगा। उसमें कहीं कोई ये नहीं है कि हमको हम रखेंगे तो हमको कोई फायदा होगा, ये होगा। ये दूसरे आगे आपके खोज कर रहे थे। अब मेडिकल वाला मामला है, ये आए थे सब मिलने के लिए। पिछली बार जो है सो यहाँ पास नहीं होने दिया कि हेल्थ केयर को नहीं रखा। अब आपके कारण से हमको lok sabha में जूझना पड़ा।
Lok Sabha में क्या कहते हैं कि सब लोगों ने जो कह दिया कि आपने जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था उन्नीस सौ पंचानवे में कि स्वास्थ्य को भी जोड़ो, हेल्थ केयर को भी जोड़ो, और आपने दो हज़ार उन्नीस में हटा क्यों दिया? तो हमने कहा उसके कारण से Rajya Sabha में हमारा बिल नहीं पास होता हो सका। तो कहा कि आप नहीं कहेंगे कि क्यों ऐसा लोग करते हैं, यहाँ तो लूट हो रहा है। अभी भी बतला रहे थे आपके आने के पहले कि कैसे क्या कहते हैं हॉस्पिटल में क्या कहते हैं कि लूट चलता है। बहुत से लोग कहते हैं कि साहब हॉस्पिटल में जो है जिंदा आदमी को मरा हुआ पाँच दिन तक रखता है और मीटर बढ़ाते रहता है, समझ गए। तो इसलिए जो है हमने इनसे हमने कहा, हमारे हमारे क्या कहते हैं हेल्थ मिनिस्टर को भी बुलाया था, ये लोग भी थे, हमने कहा आप लोग बैठ करके तय कर लीजिए, हमारा खुला क्या कहते हैं कि दिमाग है। हाँ, आपका एक पॉइंट है उसमें हम भी समझते हैं। इनका एक कहना था कि साहब यदि आप यदि आप क्या कहते हैं कि उसमें एक एक करेंगे तो उस सर साहब तो उसमें उनका कहना एक था, उसको उससे हम तो उसको हमने गंभीरता से लिया है। इनका कहना है कि जैसे डॉक्टर अभी दे देता है कि आपको सर में दर्द है तो एक गोली दे दिया, क्रोसिन का दे दिया, कोई चीज़ दे दिया, लेकिन जब होगा कि उनके खिलाफ में कंप्लेन होगा तो कहेगा पूरा जांच करवाओ, तो पूरा जांच में बेचारा जो है कंज्यूमर परेशान हो जाएगा। लेकिन हम जो है इसलिए वो जो है, लेकिन हम एक बात कहना चाहते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, कोई भी आदमी कभी जो है चला गया तो फिर सुप्रीम कोर्ट इसको सीरियसली क्या कहते हैं कि ले सकता है। उसी तरीके से जो है आ, अब बहुत से हमारे साथियों ने कहा कि चीफ जस्टिस के की अध्यक्षता में जो है सो उनके अध्यक्षता में जो है कंसल्टेटिव कमेटी बनती थी, सिलेक्शन कमेटी बनती थी, उसको आपने हटा दिया। देखिए ये जो है जो फॉर्म बना था, ये कंज्यूमर कोर्ट नाम दे दिया गया, ये फॉर्म था, ये इसका मेन मकसद था कि हम कंज्यूमर को क्या कहते हैं कि जो है सहूलियत दें, लेकिन इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है और भी क्या कहते हैं कि जो है ऑफिसर हैं वो जुडिशरी का काम करते हैं, तो इसलिए जो है क्या कहते हैं कि उसको जो है करेंगे। अच्छा, उसमें कहीं प्रतिबंध नहीं है कि कोई कोई, कोई क्या कहते हैं कि मेंबर जो है जुडिशियल का नहीं रह सकता है, जिसको भी रखना है आप रखिए, राज्य सरकार रखे, केंद्र सरकार रखे। उसी तरीके से जो है और S C S T O बस खत्म कर रहे हैं, S C S T O B C का मामला है, वो सब रूल्स में क्या कहते हैं जब बनाने लगेंगे उसमें क्या कहते हैं पूरा का पूरा उसमें देखा जाएगा। हम लोग तो उसी कैटेगरी से आते हैं, हम S C S T B C minority और वुमेन के लिए लड़ते रहे हैं, तो हम लोग कैसे उसको छोड़ेंगे, उसको हम लोग छोड़ नहीं सकते हैं। उसी तरीके से जो है कंप्लेंट कहाँ दर्ज हो उसके लिए क्या कहते हैं रूल्स बना हुआ है, डिस्ट्रिक्ट में कर सकते हैं, स्टेट में कर सकते हैं, नेशनल लेवल पर कर सकते हैं, तीनों जगह का है। और उसके बाद जो है और ये अभी एक एक इन्होंने किसी ने कहा कि उसमें तो हम नहीं कर सकते हैं, ये डॉक्टर साहब भी बतलाएंगे, एसोसिएशन के हेड भी हैं, कि कल एक आरोप लगा है कि डॉक्टर लोग कमीशन दे करके जो है अपना दवाई लिखवाते हैं और नतीजा होता है कि जो है शैलजा जी शैलजा जी तो कह रही थी, शैलजा जी कह रही थी कि साहब क्या कहते हैं कि हमको कौन से कौन दवा दे दिया कि सर में हमारा सर चकराते रहा है ना। तो ये सब चीज़ है। हम फिर जो है आ, तो ये ब्रांच का है, तो ये सब सारे पॉइंट्स हैं मेंबर ने उठाया है और भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं, हमने सबको नोट कर लिया है। लेकिन हम आपको इतना विश्वास दिलाना चाहते हैं, जैसा कि मैंने कहा एक बार क्या कहते हैं कि हम लोग जो है इसी महीने के अंदर में जो है एक बार हम लोग बैठेंगे, सब लोगों को बुलाएंगे और रूल्स बनाने के पहले जो है हम अपने चाहते हैं कि जो क्या कहते हैं कि जो ये बिल जो है पास हो और जो एक्ट बने वो एक्ट क्या कहते हैं कि हिस्टोरिकल हो और कंज्यूमर के इंटरेस्ट में जितना हो सके।
कृपया शांति रखें, कृपया शांति रखें।
हंड्रेड परसेंट तो हम नहीं कह सकते हैं कि ये प्रूफ उनके पक्ष में होगा, लेकिन जितना भी हो सके मैक्सिमम हमारे तरफ से तो हम कोशिश करेंगे उस सबको क्या कहते हैं कंज्यूमर के इंटरेस्ट के दृष्टिकोण से रखते हुए उसको डाल दें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं सभी माननीय सदस्यों को एक बार बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और आग्रह करता हूं कि हाँ हाँ दूसरी बात सुनिए, एक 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 ए ओबरान जी ओबरान जी ओबरान ji Oberon ji A Oberon आप आप ही कर रहे हैं, आप ही कर एक नहीं नहीं झगड़ा नहीं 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 आपका एक पॉइंट छूट गया था, इनका नहीं नहीं इनका इनका एक पॉइंट छूट नहीं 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 इनका एक पॉइंट छूट गया था।
धन्यवाद। मिनिस्टर ऑफ स्टेट कुछ कह रहे हैं? जस्ट मिनिस्टर ऑफ स्टेट का उसके बाद दे देता हूं आप। Minister of state, minister of state something, minister of state. नहीं नहीं
कई माननीय सदस्यों ने कहा कि इसको सेलेक्ट कमेटी में भेज दीजिए। मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं कि दो दो बार स्टैंडिंग कमेटी में गया, फिर स्टैंडिंग कमेटी से आया, जस्टिस डिले जस्टिस डिनाइड, एक एक पार्लियामेंट का सेशन निकल गया। इसलिए अब वो सब मामला को छोड़ दीजिए, इसको पास होने दीजिए और उसके बाद जो है जो भी क्या कहते हैं कमी होगा उसको पूर्ति किया जाएगा। अब इसके बाद जो बोलना है बोलिए।
नहीं, डेरिक साहब, हाँ, minister of state for parliamentary affairs कुछ कहना चाहते हैं।
Sir, uh, we have list, uh, distributed the supplementary list of business. The basic uh, purpose is that uh, in today's list of business, the National Institute of Design, the bill regarding that was not listed. So since that has been listed now, and as the chairman had in the morning announced, so after this uh, bill regarding public price, uh, premises eviction, I would request that the National Institute of Design also may be taken up and uh, passed today. And uh, tomorrow, regarding tomorrow, since the, tomorrow is the last day of the session, and the government has got uh, uh, many bills which has been already passed by the Lok Sabha and is pending before the Rajya Sabha.
My request is that if tomorrow we decide not to have the zero hour and from eleven o'clock onwards we take up the uh, legislative business, if the House and the chairman agrees. This is my request.
Derek ji, एक let let me give Derek Derek
There is Rule twenty-nine. Sir, two bills were listed in the morning. This uh, Ram Vilas Paswan ji Mantri's uh, this uh, Consumer Protection and the premises and eviction. Two bills. Informally, we agreed that a third bill would be listed. We all agreed. It's a one-hour bill which is the National Institute of Design, so the students can get their certificates. Right, sir? Three bills. Now, sir, we need your protection. At four thirty, you are listing again another two bills. Why are you doing this? To provoke us? Or is this casual? I'm, I'm saying this, sir, with all honesty. Is there...
please.
No, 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 sir. Or do you want to take Parliament? We are here. We are trying to work for the integrity of Parliament. You cannot take Parliament for granted. At four thirty, you have announced two more bills. Either, either you're doing this, either they are typographical errors, in which case I will sit down, or this is, you know, Parliament is happening, it's Tuesday afternoon, barish ho raha hai, baar mein, chalo laga do do bill. Let us know, sir. Thank you.
माननीय मंत्री जी, same same point of order ना, same.
Of a business, sir.
Just माननीय डेरिक जी ने जो कहा, ऑलरेडी माननीय मंत्री जी ने स्थिति स्पष्ट कर दिया। I will see, will see.
नहीं नहीं नहीं, स्पष्ट नहीं हुआ।
हाँ,
Sir, business of the day, I can understand, you know, uh, that you are putting us some more bill. But the question is that it is varied right from the, I mean, the uh, listed business in the morning. In the morning, there was a, another bill which was uh, put off Mister Hardeep Singh Puri, that is on occupational, you know, the uh, eviction, eviction and other stuff. Now this is a, that bill has just gone and some new bills are coming. No, my, I mean, this kind of a thing that I have been observing in the house. I was a chief whip in the Lok Sabha, you know, for, let, let me speak, let me speak, you know, uh, sir.
please, I am not allowed you.
Sir, it is a kind, it has happened kind of a day in, day out. Every day something is happening.
Thank you,
Every day the government seems to have become a habit that you just take this bill and pass it on.
thank you, thank you, thank you. माननीय सदस्यगण, माननीय सदस्यगण, सुबह में ही माननीय chairman माननीय चेयरमैन साहब ने बताया था कि किन दो बिलों को करना है।
I mean, don't take it for a ride, for heaven's sake, sir. And we need your protection.
ऑलरेडी माननीय मंत्री जी ने स्थिति स्पष्ट कर दिया, बाकी चीजें कल होंगी जैसा उन्होंने बताया। Please please will go, please please, right, please. I shall I shall no no please let us move that.
So we would like to request the opposition.